एपिसोड की शुरुआत में हमें हु और डियामिंग की फाइट को है वो दिखाया जाता है। हु होता है वो डियामिंग के ऊपर फ्लाइमिंग टाइगर स्लैश अटैक है वो कर देता है अपनी स्वॉर्ड के सहारे। डियामिंग होता है वो उसका मजाक उड़ाने लगता है और वो बोलने लगता है कि अगर मैं सच कहूँ ना तो तुम्हारी स्वॉर्डमैनशिप ऐसी है, अगर मैं अगर उस पर हंसना भी चाहूँ ना तो हंस नहीं पाऊंगा सच में यार। अगर किसी बच्चे को भी यहाँ पे खड़ा कर देना वो बोल देगा कि भैया यार खेलना बंद कर, अब फाइटिंग है वो अच्छे से कर दूँ। डियामिंग होता है वो हु से है वो बोलने लगता है कि चलो यार बातचीत तो है वो बहुत हो गई, अब तुझे मैं जल्दी से तेरी दूसरी लाइफ में वो भेज देता हूँ तो वहां जाके चिल करना। डियामिंग होता है वो अपनी फुल फोर्स लगा के यानी अपने दोनों डैगर्स को लेके वो सीधा हु के ऊपर ही है वो चढ़ जाता है, उसके ऊपर है वो बार बार है वो अटैक करने लगता है। अचानक से डियामिंग है वो नोटिस करता है कि जहाँ पे उसने अटैक किया होता है वहां से ब्लड तो निकला ही नहीं होता है, बस उसके कपड़े ही है वो फटे होते हैं। ये देख के वो काफी ज्यादा ये वो हैरान होता है। जो हु होता है वो हंस रहा होता है। वो होता है वो डियामिंग से है वो बोलने लगता है कि यार भाई अपने सपनों में वो खोना बंद कर यार, मैं तुझे पहले ही बता दूं कि जो डीमन हार्ट है उसने मुझे इतना हद तक भी है वो कमजोर नहीं कर दिया है कि मैं तुझसे लड़ ना पाऊं। मेरे अंदर है वो अभी भी गोल्डन कोर लेवल की है वो पावर है, अगर तू चाहे तो भी मुझे वो हरा नहीं सकता। वैसे भी देख तू यार, तू तो फाउंडेशन बिल्डिंग के है वो स्टेज पे और तू सोच रहा है तू गोल्डन कोर वाले बंदे को है वो इजीली हरा सकता है यार, तो अभी तेरे है वो दिन भर गए हैं। ऐसा अगर अब तू है वो भागने वाला है तो डियामिंग होता है वो बोलता है कि अच्छा अच्छा ये बात है क्या। डियामिंग होता है वो अपने ड्रैगन ट्रांसफॉर्मेशन के वो स्किल नंबर टू को या फिर लेवल टू को है वो अनलॉक कर लेता है, then activate कर देता है। तो डियामिंग की डैगर होती है ये बहुत ज्यादा ये वो पावरफुल हो चुकी होती है, बस इतना ही जान लो। और आगे का अगर मैं कुछ बोलूंगा तो आपके समझ में नहीं आएगा किसी भी फॉर्म में। होता है वो अपने डैगर की पावर बढ़ाता है और उस पावर के साथ में ये वो हु के ऊपर अटैक करने के लिए वो बढ़ देता है। और जैसे ही डियामिंग उसके ऊपर अटैक करता है तो हु के वो चीथड़े चीथड़े उड़ जाते हैं भैया। डियामिंग का अटैक काफी ज्यादा ये वो पावरफुल होता है, वो है वो एक एक्स शेप में वो उसके ऊपर अटैक किया होता है, लाइक एक डैगर इधर से एक उधर से, तो एक्स स्लैश है वो बन चुका होता है। और उस अटैक का फोर्स इतने ज्यादा होती है कि जहाँ पे वो लोग खड़े होते हैं उसके एक दो किलोमीटर दूर तक वो अटैक है वो जाता है और बीच में जो भी जंगल होता है वो तबाह होते चला जाता है उसके साथ ही साथ। फेइंग होती है सब चीजें देख के वो काफी ज्यादा ये वो हैरान होती है, उसने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट है वो नहीं किया होता है कि डियामिंग की पावर है वो इतनी ज्यादा हद तक होगी। जो मैंगशा होता है वो बोल रहा होता है कि भाई यार मैंने तुमसे यही उम्मीद की थी, तुम्हारे अंदर है वो बहुत ज्यादा ये वो पावर है, तुम तो यार मेरे जीजा बनने लायक हो। वैसे भी यार तुम काफी ज्यादा ये वो कूल हो, तुम सुबह जब से मुझे मिलो ना तब से मुझे इंप्रेस ये वो किए जा रहे हो, तो यार मैं तुम्हारे क्या ही बोलूं। रूह के सारे साथी होते हैं उसकी फटके वो चौसठ हो चुकी होती है, वो सबके सब है वो बोल रहे होते हैं कि यार हमारे बिग ब्रदर है वो यहाँ पे ये वो मारे जा चुकी है, ये तो नामुमकिन है, एक फाउंडेशन बिल्डिंग का बंदा गोल्डन कोर लेवल वाले बंदे को है वो कैसे हरा सकता है आखिरकार। मैं डियामिंग की जो एनर्जी है वो दिखाई जाती है जो कि है वो फोर्टी थ्री परसेंट है वो होती है। बंदे के मरने से मतलब जो हु के मरने से हमारे ट्यांग के ट्यामिंग के सिस्टम की तरफ से उसे थोड़े बहुत है वो गिफ्ट है वो मिल जाते हैं। और ट्यामिंग बोलता है कि अच्छा ये तो बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है कि मैंने फिजूल में किसी को मार दिया और गिफ्ट भी मिल गया। होता है वो अपने मन के अंदर है वो बोलने लगता है कि अच्छा ये बात है, अगर मैं किसी भी डेमनिक बीस्ट को है वो मारता हूँ तो जो मेरी डैगर या फिर कहें मेरी ड्रैगन ट्रांसफॉर्मेशन स्किल है उसकी है वो पावर बढ़ती जाएगी। जैसे जैसे मैं अपने दुश्मनों को मारूंगा ये मेरे लिए है वो काफी ज्यादा अच्छी बात होगी और जो मेरा डीमन हार्ट है वो भी आगे आगे करके वो बढ़ता जाएगा, तो मुझे चिंता करने की कोई जरूरत नहीं, मैं हर बात में ही वो फायदे में हूँ। अभी टाइमिंग होता है वो मन के अंदर है वो बोलने लगता है कि पहले तो मैंने ऐसा सोचा था कि मैं अपने ड्रैगन ट्रांसफॉर्मेशन स्किल का इस्तेमाल करूँगा। Then उसके बाद है मैं अपनी ब्लैक अबीस वाली बैटल मोड का इस्तेमाल करूँगा। बट यार प्लान में वो थोड़ा फ़र्क आ चुका है। अब मुझे जो भी स्पेशल इफ़ेक्ट है, जो भी स्पेशल पावर है वो मिली है। अब उसका थोड़ा बहुत है वो इस्तेमाल है वो देखना पड़ेगा। Because आगे चल के अगर मैंने इसे कहीं बीच बैटल में इस्तेमाल किया तो शायद लफड़े हो सकते हैं। इसी के साथ वो अपने डैगर को लेके एक बंदे की तरफ़ है वो बढ़ने लगता है। तो सामने वाले बंदे की फट जाती है, वो बोलता है कि भाई मुझे माफ़ कर दे, मुझे छोड़ दे तू। वो बंदा होता है वो अपने हाथों में से एक रिंग है वो निकाल देता है, एक मतलब स्पेस रिंग होती है वो दे देता है। वो बोलने लगता है कि आप ये मेरी स्पेस रिंग है वो ले लीजिए, जिसमें वो बहुत ज़्यादा ये वो खजाना है, आप देख के हैरान हो जाएँगे। वो बंदा होता है वो बोलने लगता है कि हालाँकि ये इतनी ज़्यादा भी है वो अमेजिंग है वो नहीं है, बट इसकी जो टोटल वैल्यू है वो शायद है वो टू थाउज़ेंड युआन रैंक के स्पिरिचुअल स्टोन के बराबर होगी, जो कि बहुत ज़्यादा होती है। टाइमिंग भी होता है वो बोलता है कि चलो यार क्या किया जाए, तो वो उसके हाथों से वो रिंग को है वो उठा लेता है, because टाइमिंग को भी है वो पैसों की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है वो पड़ती रहती है। टाइमिंग होता है वो उन लोगों के पास से वो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें ले लेता है, लाइक प्योर आर्मर मतलब pure iron armour, dark ice shield, फिर स्मॉल रिटर्निंग अगेन जुआंग रैंक और हुआंग रैंक के स्पिरिट स्टोन लेता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात होती है टाइमिंग के लिए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ये वो बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें ले रहा है। टाइमिंग होता है उस बंदे से चीज़ें लेने के बाद होता है वो उसके साथियों को है वो देखता है और बोलता है कि इसने तो अपनी चीज़ें मुझे हैंड ओवर कर दी, अब तुम लोग क्या मैं मुँह देखूँगा यहाँ पे, जल्दी से अपनी चीज़ें भी है वो मुझे दे दो। मैं फिर उनसे बोलता है कि चलो एक और ऑप्शन देता हूँ, चाहे तो तुम लोग है वो मुझ पर एक साथ मिलकर वो अटैक कर सकते हो, और दूसरा ऑप्शन ये है कि तुम अपनी लाइफ के में जितना भी अमाउंट होगा वो मुझे पे कर दो। अगर तुम मुझे पे कर देते हो मैं तुम्हें यहाँ से जाने की परमिशन है वो दे दूँगा और मैं यहाँ पे ये वो रह जाऊँगा। वो लोग होते हैं वो यार डर जाते हैं और वो अपने जितनी चीज़ें होती है उनकी जेब कहीं वहीं भी होती है वो उसे दे के वो चले जाते हैं। और हमें दिखाया जाता है कि वो लोग होते हैं वो अपनी पेंट उठा के वहीं से ही है वो भाग चुके होते हैं। तो मैंगशा होता है वो टियामिंग से वो बोलने लगते हैं कि बिग ब्रदर आखिरकार आपने उन्हें वो ऐसे कैसे जाने दिया। आपको पता होगा कि अगर वो अपने सेक्ट में वो लौट गए तो वो अपने हमारे जो मतलब जो भी बंदे हैं वो हमारे अटैक के लिए भेजेंगे और हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा अटैक हो जाएगा। तो आप, आप ही सोचिए आपने क्या गलती की। तो टियांगमिंग होता है वो बोलता है कि यार चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं कोई डेमन वेमन है वो नहीं हूँ, मैं ऐसे ही फिजूल में लोगों को है वो बिल्कुल नहीं मारता, झूठ बोल रहा है साला। टियांगमिंग होता है वो बोलता है कि यार मैंने जैसा सोचा था एकदम वैसा ही हुआ। और वैसे तुम्हें एक बात अपनी बहन से वो सीखनी चाहिए कि किसी को अलविदा है वो कैसे कहते हैं यार, बिना बताए भाग जाती है साली। होता है वो बोलने लगता है कि सबसे पहले यार हम यहाँ पे आ चुके और काफी ज्यादा ये वो टाइम है वो हो चुका है, यहाँ पे काफी ज्यादा लोग भी है वो आते होंगे, तो सबसे पहले हमें करना यही है जो फॉर्मेशन है उसे सिक्योर करना है। चलो जो होगा वो देखा जाएगा, हम यहाँ से वो निकलते हैं। फिर अगला दिन हमें दोनों तीन बंदों का है वो दिखाया जाता है जो कि भाग के वो वहाँ से जा रहे होते हैं अपनी जान बचाते हुए। वो लोग है वो बोल रहे होते हैं कि हम बाल बाल है वो बचे, अगर हमने वहाँ पे एक और मिनट है वो वेस्ट की होती तो शायद वो लोग है वो हमारी जान ही ले लेते वहाँ पे। दूसरा बंदा होता है वो बोलता है कि तुम्हें चिंता करने की है वो कोई भी जरूरत नहीं है, वैसे भी है वो एक ही फॉर्मेशन थी जिसने उसे वो तोड़ दिया और वैसे भी वो लोग यहाँ से अभी जल्दी है वो नहीं भाग पाएंगे। और हम यहाँ पे वो अपने साथियों के साथ है वो आएंगे और ऊपर से अगर हमने अपने मास्टर को बताया कि यहाँ पे एक घेजुअन सेक्ट की है वो बंदी है तो वो बहुत ज़्यादा जल्दी है वो मान जाएंगे और हम अपना बदला लेने के लिए अपने मास्टर के साथ यहाँ पे आएंगे, तो कि उन लोगों के लिए बिल्कुल भी अच्छा है वो नहीं होगा। तभी वो बंदे वो भाग ही रहे होते हैं, अचानक से उन्हें हमारे जो डियामिंग के स्केलेटन है वो रास्ते में ही है वो खड़े मिल जाते हैं, जिसे देख के वो सारे बंदे होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। स्केलेटन होते हैं वो पेड़ों के पीछे से वो बाहर आने लगते हैं और उनसे वो बोलने लगते हैं कि अच्छा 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 तुम भागना चाहते हो यार, ये तो मुमकिन नहीं है अभी। तुमने हमारे मास्टर को वो गुस्सा दिलाया और हमारे मास्टर को गुस्सा दिलाने के बाद तुम सोच रहे हो कि मैं तुम्हें ज़िंदा जाने दूँगा तो यार तुम बहुत ही ज़्यादा ये वो गलत हो तो यार चुपचाप खड़े रहो और मरो यहाँ से। Then वो सारे स्केलेटन होते हैं वो धीरे धीरे करके वो एक एक करके सभी बंदों को है वो खत्म करने लगते हैं या फिर कहीं ठिकाने लगाने लगते हैं और बहुत ज़्यादा तेज़ी से जंगलों में से वो आवाज़ आने लगती है। क्या होता है वो सारी आवाज़ सुन के वो काफ़ी ज़्यादा ये वो घबरा जाता है और डरते डरते वो बोलता है कि आखिरकार अभी ये क्या हुआ, इतनी ज़्यादा भयानक आवाज़ है वो कहाँ से आई। टियामिंग होता है वो फेइंग से एक सवाल है वो पूछने लगता है कि बाय the way वो लोग है वो ज़्यादा ज़्यादा एक बात है वो कह गए थे जिसे वो लोग शायद हंड्रेड डेडली सोल फॉर्मेशन है वो कह रहे थे, क्या ये यिंग यांग फॉर्मेशन से वो कुछ ज़्यादा ताकतवर है या फिर कुछ डिफरेंट है उनमें, क्या तुम मुझे वो बता सकती हो? तो वो बोलने लगती है कि जैसा कि उस अटैक का या फिर फॉर्मेशन का नाम है उसी तरीके से वो बहुत ज़्यादा ही है वो खतरनाक है। The dragon the hundred deadly soul formation उसके मुताबिक ऐसा होता है, वो होता होगा बाद में। तो मैं पहले बता दूं ये काफ़ी ज़्यादा ये वो पावरफुल है, मतलब अगर कंपेयर करें जाए yin and heart demon formation से। अगर कोई फॉर्मेशन एक ग्रुप के ऊपर भी इस्तेमाल की जाए तो उस ग्रुप को ऐसे ही दर्दनाक मौत है वो मिलेगी। अगर कोई बंदा अगर सोच भी सके ना तो भी वो उसे सोच भी नहीं पाएगा। मतलब ये इतनी ज़्यादा खतरनाक है, अगर कोई बंदा अगर उसके लपेटे में आ जाता है तो उसका जिंदा बचना है वो नामुमकिन हो जाता है उसी मोमेंट पे। होता है वो बोलने लगता है कि अच्छा बस इतनी सी बात। फेइंग होती है वो बोलने लगती है कि तुम ये क्या बकवास कर रहे हो, क्या तुमने मेरी एक भी बात सुनी या फिर ऐसे ही नजरअंदाज कर दी? तो मैं वो सौ से ज्यादा बार है वो मर चुके हो। मतलब नॉर्मली अगर कोई बंदा है वो एक दो से ज्यादा बार ये चीजें वो एक्सपीरियंस है वो कर लेता है डेथ का, तो पागल सा हो जाता है, वो एकदम क्रेजी हो जाता है। यार तुम तो यार बड़े ही अलग लेवल पे हो। टाइमिंग होता है वो बोलता है कि चलो अब ये सब बातें छोड़ो, और उसी के साथ है वो मैंग शाह को वो बुलाने लगता है और जो मैंग शाह होता है वो भागा भागा डियामिंग के पास है वो आता है और बोलने लगता है कि बड़े भाई क्या आपने मुझे यहाँ पे बुलाया किसी काम से? टाइमिंग होता है वो मैंग शाह से वो बोलने लगता है कि देख भाई अगर तेरे पास जितनी भी चीजें है वो मुझे तो हवाले कर देता है तो मैं तुझे जिंदा रहने का एक चांस है वो दे सकता हूँ। ये बात सुन के जो मैंग शाह का है वो मुंह उड़ जाता है, मतलब उसे लगा होता है ये उसकी बहन का दोस्त है, पर ये इसकी बहन का दोस्त तो बहन का लौड़ा निकला। फिर अगला सीन हमें दूसरी जगह का है वो दिखाया जाता है जहाँ पे लोग होते हैं वो बंदे पड़े होते हैं और जो सारी लेडीज होती हैं वो भी एक जगह पे ही है वो पड़ी होती हैं और वहाँ पे एक पोर्टल है वो खुला पड़ा होता है। फिलहाल तो बताया जाता है कि जो फर्स्ट टेस्ट होता है वो हमारे दिल के लिए होता है और सेकंड टेस्ट होता है वो हमारी माइंड के लिए। सीधे शब्दों में कहा जाए तो ये हमारे दिल की एक परफॉर्मेंस होती है और माइंड की जो आप कितना हद तक है वो चीज़ों को है वो सह सकते हो। लाइक आपके ऊपर लाखों गुना टॉर्चर किया जा रहा है तो आपके डिपेंड करता है कि आप कितना सह पाओगे। हमें उसी व्हाइट हेयर वाली लड़की को है वो दिखाया जाता है जो कि है वो बोल रही होती है कि जो बंदे है वो सेकंड राउंड को भी है वो झेल गए हैं, वो काफी ज्यादा ये वो पावरफुल हैं, तो उन्हें वो सेरेमनी के लिए ये वो इकट्ठा करो, हमें तकरीबन दस हजार लोगों की है वो जरूरत आन पड़ी है। वो लेडी होती है यानी जो वो कोठे वाली होती है वो बोलने लगती है कि देखिए आपने जो हमें फर्नेस दिया वो काफी ज्यादा अच्छा है हमारे साइड के लिए, बट जो हमारी जो हंड्रेड कितने भी है वो सोल आने वाली हैं, वो यहाँ पे आएंगी तो बकचोदी होगी। व्हाइट हेयर वाली लड़की होती है वो बोलने लगती है कि यहाँ पे जितने भी औरतें हैं वो बची हैं, उन्हें उन मर्दों के साथ में वो डबल कल्टीवेशन करने की है वो परमिशन है वो दे दो और उनका खून चूसने दो। और इसी के साथ वो अपना एक बैग निकालती है और वो बोलने लगती है कि वो लोग है वो बिल्कुल भी है वो बराबरी नहीं कर सकती, कोई भी लेडीज है वो मेरी यंग की बराबरी है वो नहीं कर सकती। यहाँ पे है फे यंग की बात चल रही होती है, के साथ उसकी पोटली में रखे होते हैं फे यंग के बाल, और जिसे सुनते हुए वो बोल रही होती है कि पहले तो मैं अपना कर्म कांड है वो खत्म नहीं कर पाई थी, बट जैसे ही अब, अब की बार ये वो बाहर आएगी ना तो हम यहाँ पे कर्म कांड धर्म कांड सब कर देंगे, भैया वेट करो। अभी हमें दिखाया जाता है कि अचानक से पोर्टल में से वो कोई आने लगता है और वो लड़की होती है या फिर कहीं औरत होती है वो बोलने लगता है कि बाहर से है वो कोई आ रहा है, मतलब पोर्टल में से दिखाया जाता है। जैसे ही वो आता है तो एक डैगर या फिर कहीं हमारा टाइमिंग होता है वो एकदम सरप्राइजिंगली डैगर का अटैक है उस लेडी के ऊपर है वो कर देता है। टाइमिंग की जो एनर्जी होती है फिफ्टी परसेंट या फिफ्टीन परसेंट है वो बची होती है, और जो टाइमिंग होता है वो सेकंड लेवल से वो बाहर आ चुका होता है। टाइमिंग होता है वो पोर्टल में से बाहर आता ही है, वो बोलता है कि तुम लोग जो बकचोदी या फिर खेल खेल रहे हो ना, मुझे एकदम हंड्रेड परसेंट पता है वो एकदम परवर्टेड है यार, सच बोल रहा हूँ तुम्हारी कसम यार, मर जाओ तो गारंटी मेरी नहीं। एंड टिल then ये एपिसोड भी यहीं पे खत्म होता है। Till then bye, good bye, sayonara और बाय बाय।